हेलो फ्रेंड्स, आज के इस C++ के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग सीखेंगे कैसे हम टेक्स्ट को प्रिंट करते हैं, यानी जो टेक्स्ट हम देंगे यहाँ पे उसका आउटपुट कैसा आएगा, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे हेडर फाइल लेनी पड़ती है, जिसको हम लोग हैशटैग से लेते हैं। हैशटैग इंक्लूड ग्रेटर देन यहाँ पे सॉरी लेस देन देना है। उसके बाद में अब आपको यहाँ पे देना है कोनियो डॉट एच, ठीक है, ये हमारा हेडर फाइल होता है। और एक हम यहाँ पे यूज़ करते हैं जिसको हम लोग इंक्लूड आईओस्ट्रीम डॉट एच बोलते हैं, तो इसको भी आपको ले लेना है आईओस्ट्रीम डॉट एच, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अब यहाँ पे हम लेते हैं वॉइड मेन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वॉइड मेन लेना है, ब्रैकेट ओपन और क्लोज कर दीजिएगा। एंटर प्रेस करने के बाद में आपको यहाँ पे करली ब्रैकेट ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में अब जो भी टेक्स्ट हम यहाँ पे प्रिंट कराना चाहते हैं इसको हम लोग लेते हैं सी आउट के अंदर में। यही हमारा टेक्स्ट को प्रिंट करने का काम करता है। और जो भी टेक्स्ट हम प्रिंट कराना चाहते हैं उस टेक्स्ट को हम यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में देते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे हम यहाँ पे ले लेते हैं हेलो फ्रेंड्स और इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। अब यहाँ पे हमको लाइन को भी क्लोज करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे इंड एल यानी इंड लाइन का जो प्रोग्राम होता है इसका हम लोग यूज़ करते हैं। और प्रोग्राम को रन करने के लिए हम यहाँ पे गेट सी एच का यूज़ करेंगे और यहाँ पे जो हमने ब्रैकेट ओपन किया था इस ब्रैकेट को भी हम क्लोज कर देंगे। अब जो प्रोग्राम हमने दिया है ये पूरी तरीके से सही है या कहीं मिस्टेक है, चेक करने के लिए आप कीबोर्ड से सिंपली F9 press कीजिएगा तो आपको यहाँ पे बता देगा कि कहाँ पे मिस्टेक हुआ है। तो देखिए अभी हमारे पास एक मिस्टेक बता रहा है, क्योंकि जब हमने यहाँ पे गेट सी एच लिखा था तो यहाँ पे एक कॉलन लेना पड़ता है जो कि हमने नहीं दिया था, जिस वजह से आपको यहाँ पे एक एरर देखने को मिला। वापस से जब हम यहाँ पे F9 press करते हैं तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे कोई भी एरर नहीं है। इस आ, कमांड को यहाँ पे लाइन कंप्लीट यानी कि ये पास कर दिया गया है, यानी कि पास हो चुका है। तो चलिए अब हम इस प्रोग्राम को रन करके देखते हैं। प्रोग्राम को रन करने के लिए कंट्रोल के साथ में आपको F9 press करना है। तो आप देखेंगे कि ये हमारा आउटपुट आ रहा है हेलो फ्रेंड्स, जो टेक्स्ट को हमने यहाँ पे प्रिंट किया था। अब मान के चलिए इसी प्रोग्राम को हम दोबारा रन करेंगे तो आपको यहाँ पे एक ही वर्ड दो बार रिपीट होता हुआ दिख रहा है।
क्योंकि हमने यहाँ पे इसको प्रिंट करने के लिए तो दिया है, लेकिन ये कमांड हमने दिया नहीं इसको कि जो वर्ड हमने पहले प्रिंट किया है ये उस चीज़ को क्लियर कर देगा, उसका डेटा रखेगा नहीं। लेकिन अभी ये उस डेटा को रख रहा है तो हमको वो डेटा नहीं रखना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे क्लियर स्क्रीन का यूज़ कर लेंगे, जिसका प्रोग्राम होता है सी क्लियर सी एल आर। उसके बाद में आपको यहाँ पे एस सी आर लिखना है, ब्रैकेट ओपन और क्लोज करने के बाद में कॉलन दे दीजिएगा। अब इस प्रोग्राम को यदि हम रन करते हैं तो देखिए यहाँ पे एक ही बार आपका हेलो फ्रेंड्स का जो वर्ड हमने दिया था वो आ रहा है। चलिए हम आपको और एक बार रन करके दिखा देते हैं। तो देखिए अभी भी एक ही बार आया है। तो आप क्लियर स्क्रीन का यूज़ कीजिएगा तो जो भी टेक्स्ट आप प्रिंट कराएंगे ना वो बार-बार रिपीट नहीं होगा। तो ये वीडियो कैसा लगा हमको कमेंट कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और C++ की और भी वीडियोस आने वाली हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ में नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पर यदि सेट नहीं किए हैं तो उसको सेट कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए जो C++ स्टार्टिंग से लेकर के पूरे डिटेल में सीखना चाहते हैं। और C++ ही नहीं और भी बहुत सारे एप्लीकेशन के कोर्सेस हमारे इसी चैनल पर अवेलेबल है, तो आप प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सब अलग पार्ट बाय पार्ट बांट दिया गया है, तो आप उन सभी वीडियोस को ज़रूर देखिएगा।